नमस्कार। रास्ते का एक कांटा पांव का दिल चीर देता, रक्त की दो बूंद गिरती एक दुनिया डूब जाती। कंटकों की इस अनोखी सीख का सम्मान कर ले, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। जिस राह पर हमको चलना है उसकी पहचान अगर पहले हो जाती है तो हम सुगम हो जाते हैं। और यही स्थिति होती है उपभोक्ता की कि अगर वो किसी चीज़ को क्रय करने जा रहा है, ख़रीदारी करने जा रहा है, तो किन किन सावधानियों को वो रखे, क्या खरीदे, कहाँ से खरीदे, किस तरह से वो लाभ में रहे, उसको नुकसान न हो। इन सभी बातों के लिए आज हम उपभोक्ता अधिकार अधिकारों की बात करेंगे और उपभोक्ता अधिकारों के साथ साथ हम बात करेंगे जन जागरूकता की भी। हमारे साथ में इस विषय पर बातचीत करने के लिए डॉक्टर दीक्षिता पापड़ीवाल जी हमारे बीच में हैं, जो कि अध्यक्ष हैं महिला प्रकोष्ठ की, consumer action and network society से आप हैं। हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं दीक्षिता जी। और आज हम इस कार्यक्रम में बहुत सारी आपसे बातें करेंगे, क्योंकि ये एक ऐसा ज्वलंत चीज़ है, हर व्यक्ति उपभोक्ता है, आप भी उपभोक्ता हैं, मैं भी उपभोक्ता हूँ, बहुत सारे लोग उपभोक्ता हैं।
नमस्कार।
तो सभी लोगों की बहुत सारी उपभोक्ता के रूप में समस्याएं होती हैं। तो हम पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि उपभोक्ता क्या होते हैं, कौन होते हैं उपभोक्ता?
बहुत सुंदर शुरुआत की राजेंद्र जी आपने। और आज हम जिस विषय को लेकर यहाँ बैठे हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इशू है। जन्म से लेके मृत्यु तक हम सब उपभोक्ता की श्रेणी में आ जाते हैं। और हम बात करें इस वैश्वीकरण में, इस ग्लोबलाइजेशन के दौर में, जहाँ पर उपभोक्ता होने के नाते हम जन जन हर समय हर वक्त किसी न किसी रूप में ठगे जाते हैं। मैं आपको छोटा सा ब्रीफ ये करना चाहूँगी, हम पुराने विषय को, हमारे पुराने भारत को देखें तो उपभोक्ता एक राजा हुआ करता था और राजा होने के नाते हम पहले बार्टर सिस्टम पे बात करते थे, कुछ देने के वस्तु में कुछ लिया जाता था। तो उस समय शुद्धता को लेके पैमाने होते थे, लोगों में इतनी उपभोक्ताओं को लेके ठगी की बातें नहीं होती थी। लेकिन जैसे जैसे ग्लोबलाइजेशन बढ़ा, वैश्वीकरण का दौर आया, सारे के सारे हम लोग उपभोक्ता किसी ना किसी रूप पे ठगे जाने लगे। अब सबसे पहले बात है कि उपभोक्ता होता कौन है। कोई भी व्यक्ति किसी भी रूप में कोई भी अंशदान दे के सेवा या कोई वस्तु खरीदता है, वो उपभोक्ता की श्रेणी में आ जाता है। आपने किसी भी चीज़ को परचेज करने के लिए कोई अमाउंट किसी को दिया, आपने कोई सेवाएं ली या आपने कोई वस्तु खरीदी, आप उपभोक्ता की श्रेणी में उसी क्षण उसी वक्त आ गए। और अब आपके साथ जय, क्योंकि हम वैश्वीकरण की बात कर रहे हैं, जैसे जैसे वक्त बदला तो उपभोक्ता के साथ ठगी होने लगी और उपभोक्ता अपने आप को राजा ना समझ के एक ठगा सा महसूस करने लगा और तभी हमें ज़रूरत पड़ी उपभोक्ता अधिकारों की।
तो सबसे पहले तो ये मैंने आपको क्लियर किया कि हम जब भी कोई अमाउंट या कुछ पैसा या कोई भी चीज़ देते हैं तो हम उपभोक्ता की श्रेणी में आ जाते हैं और हम उपभोक्ता बन जाते हैं।
यानी सबसे पहले तो आपने इतनी अच्छी सी बात कही है कि उपभोक्ता कोई राजा होता था, यानी हम अपने आप को सब राजा माने।
सबसे पहले तो हम राजा थे और हमने अपने वो विचार, हमारी वो संस्कृति को छोड़ा, हमने हमारी बातों को छोड़ा।
<laughs> जी।
तो आज हम जब जैसे जैसे मूल्यों के साथ कंप्रोमाइज़ करने लगे, हम लोग ठगी के दौर पे बढ़ते चले गए,
हम्म। लेकिन आपने एक बहुत अच्छी सी बात कही मैम कि बाजारवाद जैसे जैसे बढ़ता चला गया, तो हम जिस बाजारवाद की बात करते हैं तो उपभोक्ता का इस बाजारवाद से क्या संबंध हम महसूस करें?
बढ़ता चला गया। सर देखिए, अब आज के ज़माने में, अब हम आज के युग की बात करें, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड आज होना पड़ेगा, आपको मटेरियलिस्टिक युग में आना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपका सर्वाइवल रेट कम होता जाएगा।
हम्म।
तो जिस तरह से बाजारवाद में हम जाते हैं, हम कंज्यूमर्स की श्रेणी में आते हैं या हम कोई भी चीज़, कोई भी प्रोडक्ट को ख़रीदते हैं, तो कुछ बातों को ध्यान में रखते हुए, कुछ राइट्स को ध्यान में रखते हुए हम करें तो हम इस बाजारवाद में भी अपने आप को बचा सकते हैं, क्योंकि वैश्वीकरण होना लाजमी है, ग्रोथ होना लाजमी है, सब चीज़ें वक्त के साथ चेंज होंगी, पर कुछ चीज़ें हैं कि हम भी जागरूक उपभोक्ता बने, हम अपने राइट्स को भी समझें, अपनी ड्यूटीज़ को भी समझें।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ज़रूरी नहीं है कि बाजारवाद के युग में आप हर वक्त ही ठगे जाएंगे, पर सबसे इम्पॉर्टेंट इशू क्या है, उपभोक्ता हैं तो जागरूक होना हमारा दायित्व है।
हम्म हम्म। जी।
इस चीज़ को हमें रिलेट करके चलना पड़ेगा, इस चीज़ के साथ हमें सामंजस्य बनाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म, तो क्या सरकारें अधिकार देती हैं उपभोक्ताओं को?
जी बिल्कुल।
क्या क्या?
आज हम बात करें तो आ, सबसे पहले तो उपभोक्ता दिवस में भी बात करें, पंद्रह मार्च को उपभोक्ता दिवस बनाने लगे, फिर उसके बाद इंडिया में हमने दिसंबर में उपभोक्ता दिवस मनाने लगे। सरकार ने बहुत सारे नियम बनाए, लॉज बनाए और उसको इम्प्लीमेंट भी करने की कोशिश की, पर सारे दायित्व सरकार नहीं कर सकती। उपभोक्ताओं को ये पता होना चाहिए, आज हम आप और हम बैठे हैं, शिक्षा लेने के लिए बैठे हैं, उपभोक्ताओं को जागरूक करने के लिए बैठे हैं। इसी तरह सबसे प्राइमरी छह उपभोक्ता अधिकारों को चयनित किया गया, जिसके कारण बाजार में जो उपभोक्ता है वो प्रोटेक्ट कर ले अपने आप को और उसको कहीं ना कहीं हम प्रोटेक्शन दे सकें। तो सबसे पहला अधिकार होता है सुरक्षा का अधिकार, फिर आता है चयन का अधिकार, सूचना का अधिकार, सुनवाई का अधिकार, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार।
हम्म।
तो आप इन छह प्रोटेक्शंस जो राइट होते हैं इस पे आपको मैं एलेबरेटली बताऊंगी। सुरक्षा का अधिकार, राइट टू प्रोटेक्शन।
अब हमने बाज़ार में गए, कोई हमने इलेक्ट्रिक स्विच खरीदा या इलेक्ट्रिक आइटम खरीदा, सब कुछ भी खरीदा और आते ही हमें पता चला कि उसमें हमें शॉर्ट सर्किट लग गया और करंट लग गया और डैमेज हो गया, हम क्या करें? तो आप सबसे पहले तो सबसे इम्पॉर्टेंट आपकी चीज़ है, जब भी आप कोई प्रोडक्ट खरीदें उसमें जो डिटेल्स होती हैं उसको आप समय दें और उनको पढ़ें। जो आज एक हम दौड़ भाग की ज़िंदगी में चल रहे हैं, एक हम हमारा पैसा हमने कमाया है और हम उससे कुछ खरीदने जा रहे हैं, पर हमारे पास हमने क्या कर लिया, खरीद तो रहे हैं पर हमारे पास टाइम नहीं है, हम सर्वे नहीं कर रहे मार्केट का, हम जाते नहीं, जल्दी जल्दी चलते हैं, जाते हैं, कुछ भी उठा के खरीद के ले आते हैं, ना हम उसमें आ, आप अपने जो स्टैंडर्डाइज कोड्स होते हैं उनको पढ़ते हैं, ना आइटम्स की डिटेलिंग को पढ़ते हैं, क्योंकि हमारे पास समय की कमी होती जा रही है। और हम ये भी भूलते जा रहे हैं कि समय की कमी क्यों हो रही है, क्योंकि हम इस उपभोक्तावादी नीति में पढ़ के कमा रहे हैं और हमारा ही पैसा हम खर्च कर रहे हैं, फिर भी हम गलत चीज़ें उठा लाते हैं।
हम्म हम्म।
वो भी रीजंस हैं, भ्रामक विज्ञापन है, भ्रामक जो मार्केटिंग टैक्टिस है कि आपको डिस्काउंट रेट में मिल जाता है, ये मिल जाता है, आप उठा के ले आते हैं, उसमें आपका जान माल की हानि हो जाती है। ये आपका राइट है, यदि ऐसा कुछ आपके साथ हो गया है, आपको कोई भी किसी तरह की भी सर्विसेज के कारण या किसी भी तरह की प्रोडक्ट परचेजिंग के कारण आपको जान और माल की हानि हुई है तो आप कंप्लेन कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
तो ये सबसे पहले हो गया सुरक्षा का अधिकार।
हम्म।
फिर हम आते हैं आ, सुन आ, सूचना का अधिकार। आज मैं कोई जा रही हूँ मार्केट में, कुछ सर्विसेज ले रही हूँ, या कोई आ, मैंने बैंक से सर्विस ली, या मैंने कोई एल I C policies ली, या मैंने मकान खरीदा, तो मेरा फुल राइट है कि मैं उसके बारे में पूरी सूचना मुझे जो बेच रहा है वो मुझे दे। वो ये नहीं कह सकता कि जी मुझे तो पता नहीं, आपको लेना है तो ले लीजिए, ये वो आपको नहीं कह सकता। ये आपका राइट है कि आप उससे उससे डिटेलिंग्स पूछ सकते हैं, आप उसका समय ले सकते हैं और आप उसके प्रोडक्ट के बारे में फुल प्रूफ जानकारी ले सकते हैं, प्रोडक्ट हो या सर्विसेज हो।
जी।
आपको यदि वो बेचने वाला सर्विसेज की जानकारी नहीं दे रहा है और वो आपको गोलमोल करके फंसा रहा है तो आप उसके अगेंस्ट कंप्लेन कर सकते हैं।
लेकिन दो चीज़ आती है मैम इसमें कि सूचना दे रहा है, क्या वो सूचना हमको सही दे रहा है या गलत दे रहा है, इसका निर्धारण कैसे करें?
जी हाँ, ये निर्धारण आपको करने के लिए फिर आपको दूसरे चीज़ों पे जाना पड़ता है। जैसे कि आपकी उसकी सपोज करिए कि मैंने कोई बैंक से कुछ डिटेल्स लेनी है, बैंक वाले आप स्टैंडर्डाइज चीज़ों पर जाइए सर। कोई भी प्रोडक्ट होता है आप लोकल्स से ज़्यादा आप कोशिश करिए कि आप स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स जो हमारे गवर्नमेंट के हॉल मार्किंग वगैरह का या फूड्स एग मार्क के या जो इनके जो स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट्स उन्होंने बना रखे हैं कि ये चीज़ें हों तो आप खरीदिए निश्चिंता से।
तो वो हमारे को उन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। सर्विसेज में भी है कि गवर्नमेंट की तरफ से कुछ स्टैंडर्ड कोड्स बना रखे हैं, तो आप उन स्टैंडर्ड कोड्स पर ही जाइए, आप उसमें आप ठगी के चांसेस कम हो जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म
मतलब आप बिना लोकल ब्रांड्स के जहाँ ना आपके स्टैंडर्डाइज कोड्स हैं और आप उनको ख़रीदते हैं तो ठगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं आपके।
हम्म हम्म
इसके अलावा आपने आ, मैंने दूसरा अधिकार आपको बताया कि आप किसी भी चीज़ की जानकारी ले सकते हैं। फिर चयन, आपको कोई भी व्यक्ति बाज़ार में बैठा हुआ किसी भी चीज़ को लेने के लिए फोर्स नहीं कर सकता है कि जी नहीं आप यही लीजिए ये मत लीजिए। आपका पूरा पूरा अधिकार है कि आप कोई भी चीज़ का चयन कर सकते हैं, कोई भी चीज़ को मार्केट में आप अपनी इच्छा के अनुसार कंपैरेटिव कर सकते हैं, उसकी कॉस्ट देख सकते हैं और उसको खरीद सकते हैं।
हम्म।
तो चयन का अधिकार आपका उपभोक्ता अधिकार के कानून में आता है।
जी।
चौथा कानून हम लेते हैं सुनवाई। सुनवाई में ये होता है कि आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा, उससे आपको जान माल की हानि हुई या आपको प्रॉपर जानकारी नहीं दी गई है या आपको चयन करते वक्त कोई मिसगाइडिंग एडवर्टाइजमेंट के थ्रू या कुछ मिसलीडिंग बातें कह के आपको भ्रामक रूप से वो वो भ्रमित किया गया है, तो आप उस केस में किसी ना आप सुनवाई के लिए किसी भी फॉरम में जा सकते हैं। आप ऑनलाइन कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं, आप किसी सोसाइटी में कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं। जैसे कि हम कंज्यूमर्स हैं, हम लोग करते हैं, कैंस के थ्रू हम ये काम करते हैं, तो आप कंप्लेन अपनी रजिस्टर कर सकते हैं।
हम्म। मैं मैं अभी आपने कहा कि इस तरह से हम कर सकते हैं कि सुनवाई की बात है, तो सुनवाई के लिए सरकार ने कोई नंबर वगैरह ऐसा है कि हम अब हेल्पलाइन नंबर या किस तरह की बात?
जी जी जी, सरकार ने अपनी तरफ से बहुत प्रावधान कर रखे हैं।
जी।
सरकार के हम राजस्थान की बात करें तो उनमें कंज्यूमर हेल्पलाइन नंबर चलता है one eight zero zero one eight zero six zero three zero.
जी।
आप राजस्थान में इस हेल्पलाइन नंबर पे जो आपका ऑफिस ऑपरेटिंग टाइम होता है दस से पाँच, आप इस समय कभी भी किसी भी वक्त कॉल कर सकते हैं और आप अपनी कंप्लेन वहाँ पर दर्ज करा सकते हैं। आप उनके से पूछ सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस ले सकते हैं। और आप नेशनल लेवल पे बात करें तो वन एट ज़ीरो ज़ीरो आपका one one four triple zero ये नेशनल हेल्पलाइन नंबर है।
हम्म। हम्म हम्म।
आप इस पे भी राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर,
रा, राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर है ये। तो यानी अब हम इसको स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि ये हमारे राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर हैं और ये हमारे राज्य स्तर के नंबर हैं जिन पर हम हेल्पलाइन।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ ये जी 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 हेल्प हेल्पलाइन आप 10 से 5 के बीच जो ऑफिशियल आवर्स होते हैं उसमें आप अपनी कोई भी क्वेरी हो सकती है, कोई कंप्लेन दर्ज कराना चाहते हैं, किस तरह कराना चाहते हैं, आप सॉल्यूशंस मांगे, आपको सॉल्यूशंस दिए जाएंगे।
हम्म। हम्म हम्म। लेकिन मैम कई बार ऐसा होता है कि वो फ़ोन हम लगाते हैं उस पर, वो फ़ोन उठते नहीं हैं।
जी।
नहीं सर, एक वो उनके पास नंबर आ जाते हैं किसी ना किसी तरह, तो वो कई कई बार उस हेल्पलाइन नंबर्स को रिवर्ट बैक भी कर देते हैं इस तरह से, लेकिन वो रिकॉर्डिंग हो जाती है।
हम्म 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 हम्म
जनरली आप सैटरडेज़ को या संडेज़ को लगाएंगे तो वो कम नहीं उठते होंगे, पर नॉर्मली टेन टू फाइव में आप लगाएं नंबर उठ जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
ट्राई करना पड़ता है सर, क्योंकि पूरे नेशनल लेवल का और राजस्थान का है तो हो सकता है एक बार में ना उठे, पर ये मैं आपको नहीं कर सकती कि इंस्टेंट सर्विसेज मिल जाएंगी, पर सर्विसेज में आप,
हम्म हम्म हाँ हम्म हम्म हम्म। तो मैम ये तो चार तो आपने बता दिए इसके कि इसमें सुरक्षा का हो गया, सूचना का हो गया, चयन का हो गया, सुनवाई का अधिकार हो गया, और कौन से अधिकार होते हैं?
हाँ अब मैं बता रही हूँ, एक होता है उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार।
शिक्षा का अधिकार जी।
जी, आज हम यहाँ सब बैठे हैं और आज हम इस बारे में बात कर रहे हैं, इस बारे में जानकारी ले रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा हमारा अधिकार है कि हम जाग जागृत हो रहे हैं, हम अपने अधिकारों के बारे में पहचान रहे हैं कि अरे ये चीज़ें भी हैं, हमें मार्केट पे जाते हुए कोई हमें फोर्स नहीं कर सकता, कोई हमें अननेसेसरी आपको आ, आ, कोई भी प्रोडक्ट के लिए आपको मजबूर नहीं कर सकता कि यही खरीदें, ये आपकी आ, सब।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म
तो ये जागरूक होने का, जागरूक जो हो रहे हैं, हम आप बात कर रहे हैं, ये सबसे बड़ा अधिकार है।
हम्म।
अब आप हमारी इस चीज़ में देखें कि हमारी जो सोसाइटी कैंस है वो समय समय पे हर मंथली, हर थर्ड जो संडे होता है, हम इस तरह के सेमिनार्स करते रहते हैं कोई भी चीज़ को लेके।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म
तो हमारी कोशिश यही होती है कि सबसे पहले तो आप उपभोक्ताओं को जागृत करें, शिक्षा दीजिए।
जागरूक कीजिए, शिक्षा दीजिए उनको,
यदि आपने शिक्षा ही नहीं ली और आपको यही नहीं पता कि आपके क्या अधिकार हैं और उपभोक्ता कैसे हैं, का क्या कर सकते हैं हम, तो आप कितना ही कर लीजिए, आप हमेशा कंप्लेन ही करते रहेंगे, पर कंप्लेन कहाँ करें, कैसे करें, किस बात पे करें, ये आपको पता नहीं होगा।
हम्म राइट्स क्या हैं? जी जी। हम्म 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 एक अधिकार और कौन सा है मैम?
सुरक्षा, सूचना, चयन, सुनवाई और रिड्रेसल।
हम्म
अब हमारी होती है कि रिड्रेसल, कि हमें हमने जो कंप्लेन की है उसकी सूच, हमने जो कंप्लेन की है उसकी हमारी परे कंप्लेन को सॉल्व किया जाए, तो वो रिड्रेसल का अधिकार भी हमारा आता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये सुनिश्चित किया जाता है कि भाई आपने जो कंप्लेन की उसकी प्रॉपर की तरीके से आपको उसका निवारण मिले, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो, और किस भी किस तरह से हो सकती है, कहाँ हो सकती है, उसको मैं आपको नेक्स्ट स्टेप में बताऊंगी।
नहीं, ये आपने बहुत अच्छी बात बताई। इन सारे अधिकारों की जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ हमारे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये आ रही है कि हम शिक्षा की जो अधिकार है उपभोक्ता का, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें आ गई, अगर शिक्षित वो उपभोक्ता नहीं है तो वो बाकी के जो अधिकार हैं उनका वो अपने इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। तो हम तो यही कह सकते हैं कि कदम बढ़ाओ तो मंजिल तुम्हारी है, वरना ज़माना कब किसी का इंतज़ार करता है, और जिसे यकीन है अपनी उड़ान पर दिल से फलक को ऐसा परिंदा ही पार करता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी जी जी। बिल्कुल साहब,
तो कहीं ना कहीं हमको पहले एक जागरूकता के लिए हमको शिक्षित होना पड़ेगा कि हमारे अधिकार क्या हैं और उनको जानना पड़ेगा हमको।
बहुत क्या है, तभी हम कहीं ना कहीं अपने रिड्रेसल के लिए जा सकते हैं और हम अपने अधिकारों को बचा सकते हैं।
हाँ, तो मैम ये तो अपनी बात हुई कि हम हेल्पलाइन नंबर पर अपनी शिकायत दर्ज करवा दें।
बिल्कुल।
हेल्पलाइन के अलावा आ, क्या कोई ऐसा प्रावधान है कि हम लिखित में कहीं शिकायत दर्ज करवाएं?
बिल्कुल, अब आप अपन इस बारे में बात करते हैं कि हमने बात तो कर ली कि अधिकार हो गए। अब अधिकार हमें पता भी है, हमें ये भी पता है हम उपभोक्ता हैं, हम कोई सर्विसेज ले रहे हैं या हम कोई प्रोडक्ट खरीद रहे हैं तो हम हेल्प कहाँ कैसे करवाएं। आप आज के ज़माने में हम जिस युग में रह रहे हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं। दोनों मोड्स आजकल आपके लिए अवेलेबल हैं। ऑनलाइन मोड पे आपको यदि कंप्लेन करानी होती है तो आप उस पर वेबसाइट पे सर्च करें, आपको डिटेल्स मिल जाएगी, पर उसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन भरनी पड़ती है। Mode of nature of complaint क्या है आपका, आप किस बारे में कंप्लेन करना चा, चाहते हैं, आपको उसका रिप्लेसमेंट चाहिए या आपको उस प्रोडक्ट को चेंज कराना है, नेचर क्या है, सर्विसेज के रिलेटेड कंप्लेन कराना चाह रहे हैं या प्रोडक्ट रिलेटेड कंप्लेन कराना चाह रहे हैं, आपको आ, किस कितने अमाउंट तक की कंप्लेन है, तो वो फिर आपको फॉर्म बताते हैं कि कहाँ जाना है, किस तरह जाना है।
हम्म
जैसे सपोज़ करिए कि हमारे डिस्ट्रिक्ट जिला फॉरम होती है, स्टेट लेवल होती है और नेशनल लेवल फॉरम्स होती हैं।
हम्म
तो एक आ, आपका जो 20 लाख तक की कंप्लेन होती है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे दर्ज की जाती है, 20 20 लाख रुपए तक की, है ना, आप डिस्ट्रिक्ट लेवल तक कर की जाती है।
कितनी मैम? अच्छा, वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे।
20 लाख से 1 करोड़ तक की होती है वो स्टेट लेवल पे की जाती है, मंच पे।
उपभोक्ता मंच जिसको कहते हैं।
हाँ, उपभोक्ता फॉरम्स जो हम बोलते हैं, तो जिला मंच जिला मंच में आपकी 20 लाख तक की होगी, जिला स्टेट लेवल की फॉरम्स होंगी उसमें आपकी 20 लाख से 1 करोड़ तक की होगी, और 1 करोड़ से ऊपर जितनी भी कंप्लेन्स होंगी वो नेशनल लेवल फॉरम्स पे आप कंप्लेन करा सकते हैं।
जी जी फॉरम जी।
आप उसमें लिखित रूप में भी करा सकते हैं, जिस तरह से आप खुद करा सकते हैं, आप खुद ही चा ना चाहें, आप मेरे को वकील नहीं करना है तो आप खुद भी रिटर्न कंप्लेन दे सकते हैं, बट आपके डॉक्यूमेंट्स ज़रूर अटेस्टेड होने चाहिए। एक बात की जो हमें सबसे बड़ी सावधानी बरतनी चाहिए, कभी भी बिल ज़रूर लें।
हम्म
आप हमेशा जो गलती हम कई बार कर देते हैं कि हम बिल लेना सेकंड ऑप्शंस कर लेते हैं। सामान लिया, खरीदारी की, हमने ना तो वारंटी कार्ड देखा ना डिटेलिंग बिल्स लिया, तो ये हमारी सबसे बड़ी गलती होती है।
हम्म हम्म
जब और कोशिश करें कि जो बिल्स होती है आप अपने घर में लाएं तो उनकी एक प्रॉपर फाइलिंग करके रखें। बड़े प्रोडक्ट्स की तो रखनी ही चाहिए, क्योंकि आप देखें फ्रिज है, टीवी है, एसी है, इनकी वारंटीज़ में आप जाएं एक दो साल की आपको वारंटीज़ मिलती हैं, गारंटी मिलती है और आपके रिप्लेसमेंट भी होते हैं, चेंजेस भी हो जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन आपके पास यदि बिल नहीं है तो आप परेशानी में पड़ सकते हैं, क्योंकि वो फिर आपकी कंप्लेन करने में थोड़ी दिक्कतें आती है। कंप्लेन उस उस केस में भी कर सकते हैं, और लेकिन यदि नहीं है तो आपको दिक्कतें का सामना पड़ना पड़ेगा, आपको थोड़े अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स और लगाने पड़ेंगे। बिल होते ही तो आपकी सारी चीज़ें, आधी प्रॉब्लम तो वहीं सॉल्व हो जाती है। आप खुद भी जाके कंप्लेन कर सकते हैं, आप चाहे तो वकील की मदद से भी कंप्लेन कर सकते हैं।
जी जी हम्म
ये आप ईजी वे है आपके लिए।
जी मैम, मैं अब दो तीन चार चीज़ें और आती है कि हम कोई सामग्री खरीदने गए, सामान खरीदने गए, अब वारंटी की बात करते हैं, कहीं वो गारंटी की बात करते हैं, तो वारंटी तो क्या चीज़ है, गारंटी क्या चीज़ है?
जी। हाँ, वारंटी की बात करते हैं तो उसमें वो मेंटेनेंस की ले लेते हैं कि हम कोई भी चीज़ की वारंटी देते हैं तो आपको मेंटेनेंस देंगे, प्रोवाइड करेंगे दो साल तक।
हम्म
गारंटी की पीरियड करते हैं कि यदि इस पीरियड में यदि प्रोडक्ट ख़राब हो जाता है तो हम आपको रिप्लेस कर देंगे।
हम्म
तो ये डिफरेंस होता है वारंटी और गारंटी में।
हम्म
वारंटी में आपकी मेंटेनेंस की वो ले लेते हैं कि आपको मेंटेनेंस हम कब तक, कितने समय तक आपको दे रहे हैं, और गारंटी आपकी रिप्लेसमेंट ऑफ द प्रोडक्ट और सर्विसेज होती है।
हम्म हम्म
तो ये चीज़ें आपका इम्पॉर्टेंट होती है देखने लायक। और आप जब कंप्लेन करते हैं सर तो हमें याद रहे दो साल के अंदर अंदर हम कंप्लेन कर सकते हैं। कोई भी चीज़ खरीदने के दो साल का पीरियड होता है, हमें हम कंप्लेन कर सकते हैं।
हम्म। अच्छा, दो के बाद नहीं कर सकते, लेकिन वो वारंटी कहते हैं हमारी पाँच साल की वारंटी है।
दो के बाद भी आप कर सकते हैं, लेकिन तो कंप्लेन तब तो आप आ ही गए उसमें, लेकिन दो साल तक तो आपके पास है कोई भी चीज़, आपकी वारंटी भी ख़त्म हो गई, गारंटी भी ख़त्म हो गई एक साल के अंदर अंदर।
हम्म हम्म हम्म
फिर आपने कम आपने कहा भैया इसने तो मुझे कहा था एक साल के अंदर ये ख़राब नहीं होगा, फिर आपको लगा कि ये तो दो साल के अंदर अंदर मेरा फ्रिज ही बोल गया, इसने बोला था, तो आप जाके कंप्लेन कर सकते हैं दो साल तक की, और पाँच साल की तो है तो आप ऑलरेडी उसी उपभोक्ता।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, बहुत सारे जो कंपनियां होती हैं अपने प्रोडक्ट सेल के प्रोडक्ट जो देती है, कहती है इंश्योरेंस कर देते हैं इसका, तो ये इंश्योरेंस क्या चीज़ है कि किस तरह का इंश्योरेंस?
हाँ जी। जी, ये एक इनकी एक तरह से आपको अपने ग्रिप में लेने के लिए, अभी मैं तो रीसेंट एग्जांपल होता भी है सर, मेरा स्पेक्स था, मैंने लेंस कार्ट से ख़रीदा, टूट गया, इंश्योरेंस में था, अब आप इंश्योरेंस में था तो उन्होंने पूरा रिप्लेस कर दिया मुझे, महंगा था, रिप्लेसमेंट हो जाता है।
जी। हम्म हम्म
तो लेकिन ये सब सर भ्रामक प्रचार रख भी हैं, हो सकता है ये बड़ी कंपनीज तो फॉलो कर लेती हैं, छोटी कंपनीज जो होती हैं वो इनको आपका पता ही नहीं पड़ता, इंश्योरेंस उस समय तो ले लिया, पीरियड ही निकल, मैडम आपका तो पीरियड ही निकल गया, सर आपने तो इंश्योरेंस कराया था आपका पीरियड ही निकल गया, और वो आपको डीबार्ड कर देते हैं, आप उस पीरियड में ही नहीं आते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो ये सारी चीज़ें आपको बचनी चाहिए, इन चीज़ों के उसमें पड़ना भी नहीं चाहिए। लेकिन हाँ, जो ब्रांडेड जो बड़ी कंपनीज होती हैं जो अपने कमिटमेंट्स देती हैं, क्योंकि उनको फेस वैल्यू भी रखनी होती है, अपने मार्केट में क्वालिटी को भी मेंटेन करना पड़ता है, तो उन चीज़ों को वो आपको रिमाइंडर्स भी देती हैं, आपको फॉलोअप्स भी लेती हैं कि आपका।
हम्म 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 होली आ गया, दिवाली आ गया, इस तरह के जो आपने देखते हैं कि अखबार भरे पड़े रहते हैं कि आप हमारे यहाँ से प्रोडक्ट लीजिए, हम आपको ये छूट देंगे, आप यहाँ लीजिए इतने कम दाम में देंगे।
जी जी जी।
तो वही जो दाम पहले ज़्यादा होता है वही दाम त्योहारों पर कम हो जाता है। ये क्या, ये क्यों अंतर है?
सर अभी हमने बहुत ज्वलंत मुद्दा उठाया था, भ्रामक विज्ञापन।
हम्म
ये जो है ये सब आते हैं भ्रामक विज्ञापन की श्रेणी में।
हम्म
आप सबसे इम्पॉर्टेंट है पैसा। मैं एक ही बात बार बार कह रही हूँ कि पैसा आपका है, कोई ने आपको लाकर नहीं दिया है। आप जब बहुत मेहनत करते हैं तो पैसा कमाते हैं, तो आप किस तरह से भ्रामक विज्ञापनों के जाल में फंस जाते हैं। जैसे अभी रिसेंटली आपने एक ऐड देखा था कि एक लड़की ने आ, बहुत समय चला कि बहुत अच्छी क्रीम लगाई और वो आ, काली से गोरी हो गई। बहुत कॉमन ऐड था, मैं उस प्रोडक्ट का नाम नहीं लेना चाहती हूँ।
हम्म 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 हम्म।
एक कोल्ड ड्रिंक का ऐड आता था कि उसने पिया और वो पहाड़ से कूदा और नीचे कूद गया, कोल्ड ड्रिंक पीते इतनी ताकत आ गई। तो सर ये चीज़ें हमने इसके लिए अगेंस्ट में केस भी किया और जीता है और उन पे पेनल्टीज़ भी लगी कंपनीज पे। तो भाई ऐसा होता कि क्रीम लगाने से गोरा हो जाता तो भैंस को लगाने पे तो गाय बन जाती।
हम्म।
ये चीज़ें हमें समझने वाली है। कुछ ब्रेन्स को भी हमें स्टॉर्मिंग करनी चाहिए कि हम मार्केट में जा रहे हैं। फिफ्टी परसेंट ऑफ कहते थे हैं कंपनीज, वही प्रोडक्ट आपका जब त्यौहार के पहले तो या तो वो अपना जो डिस्कार्डेड माल होता है उसको निकाल देते हैं फिफ्टी परसेंट ऑफ में, तो वो प्रोडक्ट आप लाते हैं और उसमें वो लिखते हैं कि once product sold will not be refunded back और रिटर्न बैक, क्योंकि ये चीज़ उन्होंने बहुत अच्छे से लिख माना माना हुआ होता है कि अब ये क्वालिटी ख़राब हो चुकी है तो फिफ्टी परसेंट में हम निकाल देते हैं, आप ले आते हैं।
हम्म। जी।
वो लिखना ही गैर कानूनी है, आप ऐसा लिख ही नहीं सकते कि सेल।
हम्म हम्म। तो मूल रूप से किन किन सावधानियों को हम बरतें कि खरीदते समय?
हाँ, ये खरीदते समय सर एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, आप ये फिफ्टी परसेंट वाला जो सिस्टम होता है इसको बिल्कुल भी दिमाग ना लगाएं, क्योंकि जो फिफ्टी परसेंट में या तो आपको डिस्कार्डेड चीज़ें मिलेंगी या वो तो ऑलरेडी इतनी हाई होती है उन चीज़ों की, वो फिफ्टी परसेंट रेट में आपको देते हैं। ठीक है, तो आप पहले तो वहाँ ठगे जा रहे हैं।
हम्म।
दूसरी वक्त आप जब कोई भी चीज़, कोई भी प्रोडक्ट पढ़ें तो उस पर एम आर पी, क्या एम आर पी है, maximum retail price, expiry date, कोई भी खाने पीने की वस्तु पढ़ें तो उसकी एक्सपायरी डेट ज़रूर देखें।
हम्म। जी।
उसके बाद का प्रोडक्ट तो दुकान पे बिक नहीं रहा है। यदि एक्सपायरी डेट्स के बाद के प्रोडक्ट्स यदि आपको मिल रहे हैं तो आप कंप्लेन कर सकते हैं और कभी ना खरीदें उन चीज़ों को। तो जो डिटेल्स, और आप जैसे इंश्योरेंस कराने जाते हैं, आपने चीज़ें देखी होगी उसमें इतने छोटे छोटे सी चीज़ें लिखी हुई होती है।
जी।
आपके पास एजेंट आता है, आपको कहते हैं साइन कर दो, साइन कर दो, साइन कर दो, आप उन डिटेल्स को पढ़ते नहीं हैं।
हम्म हम्म।
और उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि आप ग्रिप में आ जाते हैं, जब इंश्योरेंस मांगने जाते हैं तब वो कंपनी वाली कहती है सर आप ही के तो साइन करे हुए पेपर हैं।
हम्म।
तो आप जब खुद का पैसा जब इंश्योरेंस करवा रहे हैं, जब सर्विसेज खरीद रहे हैं, तो आप क्यों नहीं पढ़ते?
जी।
त्योहारों के समय में सर जितने एड्स आते हैं, जितने न्यूज़पेपर्स में भ्रामक विज्ञापन हो तो आप उसको देखिए।
सबसे इम्पॉर्टेंट तो मैं बात करूँगी ज्वेलरी की।
उपाय क्या है इसके?
हाँ, जो मैं एक एक चीज़ छोटे छोटे से अपन पॉइंट्स लेते हैं, जैसे ज्वेलरी होती है उसमें हॉलमार्क की ज्वेलरी खरीदनी चाहिए आपको, उसमें आपके हॉलमार्किंग होती है तो आप सेफ साइडर पे रहते हैं कि भाई ठीक है ये चीज़ें हमें मिलावटी नहीं मिलेगी, जितने कैरेट की बोल रहे हैं उतनी। पर लेडीज़ को इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि बेसिकली आप हॉल मार्किंग ज्वेलरीज को ही परचेज़ करें, वो आपके लिए सेफ साइड लैंडिंग होती है, आपको उसका रिटर्न भी मिलता है, आपको उसका प्रॉपर आपका पैसे की वैल्यू होती है। आप मिठाइयाँ खरीदने जा रहे हैं त्योहारों के समय में, तो आपके आपने देखिए इतनी भीड़ होती है, आपने कभी नोट नहीं किया होगा कि वो मिठाई के डब्बे भी तोल रहा होता है, लेकिन वो गलत कर रहा होता है। तो आप एक दो बार उसको रिमाइंड देंगे कि भैया तो डब्बे का तोल अलग कर, तो कई बार तो आपको वियर्ड रूप में वो देखेगा कि भाई ये कौन सा नया आदमी आया है। लेकिन आप जब तक बोलने की आदत नहीं डालेंगे तो वो जिस तरह से मार्केट में बेच रहे हैं वो वैसे ही डब्बे बिना तोल के डब्बे बेचे जा रहा है। आपने लिया एक किलो में, वो मिठाई का डिब्बा भी तुला हुआ है उसका, तो बोलना आपको पड़ेगा सर। दूसरी चीज़
मैम, आप consumer action and network society में काम कर रहे हैं और वहाँ कंज्यूमर्स के लिए ही काम कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
ये सोसाइटी बेसिकली क्यों बनी और क्या काम कर रही है?
जी सर, ये एक तो हम आ, हम सब लोग जो है सोशल वर्क कर रहे हैं, ये हमारा कोई इस तरह से अर्निंग प्रोसेस नहीं है। हमारे जो डॉक्टर अनंत शर्मा जो प्रेसिडेंट हैं कंज्यूमर के, उन लोगों ने एक सोसाइटी, उन्होंने उपभोक्ताओं की प्रॉब्लम्स देख के ही ये सोसाइटी बनाई थी। और फर्स्ट और थर्ड संडे को हम इस पे सेमिनार करते हैं डॉक्टर अनंत शर्मा के नेतृत्व में। वो तो आज के तारीख में नेशनल और इंटरनेशनल लीडर बन चुके हैं, हम तो उनके छोटे छोटे से अनुयायी हैं जो आजकल उनका मिशन कैरी फॉरवर्ड करते हैं।
हम्म।
लेकिन आप ये देखिए कि ये सोसाइटी में हम free of cost complaint register करते हैं उपभोक्ता की। यदि उसको कोई जानकारी चाहिए होती है तो हम उसको जानकारी देते हैं, और उसका यदि केस भी लड़ना होता है हमारे, तो हमारे यहाँ के legal adviser free of cost उनका केस भी लड़ते हैं। तो कैंस उपभोक्ताओं को फ्री ऑफ कॉस्ट सारी सर्विसेज दे रहा है, चाहे से शिक्षा का अधिकार हो, चाहे से उनके लीगल केसेस लड़ने का हो, और चाहे से उनकी कोई प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के मैटर्स हों। तो हमारी कंज्यूमर एक्शन 21 गंगवाल पार्क पे हमारा हेड ऑफिस है, जहाँ पर हम कंप्लेंट्स लेते हैं, उनको सॉल्व करते हैं और लड़ना उनके केस, यदि पहले तो हम कोशिश करते हैं कि सेटलमेंट, हमारा लेटर जाते ही ना कैंस से आधे तो केस वहीं सेटल हो जाते हैं, दोनों पार्टी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे ही कि ठीक है भाई प्रोडक्ट या सर्विसेज में प्रॉब्लम आ रही है तो सॉल्व कर दें, को फॉरम तक जाने की हमें ज़रूरत ही ना पड़े।
जी। हम्म। मैम, एक छोटा सा सवाल और आखिरी में मैं पूछना चाह रहा हूँ, जो कि कई बच्चों के साथ में गुजरा है।
हम्म।
बच्चों ने <clears throat> corona काल में <clears throat> fees जमा करवा दी कोचिंग क्लासेस के लिए, बंद हो गई, पैसा वापस नहीं मिला।
जी। जी। हम्म।
सर, वो कोरोना का पीरियड एक पेंडेमिक पीरियड आ जाता है। आप ये देखिए कि पेंडेमिक पीरियड में जो होता है, कंपनीज भी एक पॉलिसीज़ लेके चलती हैं कि भाई आपको पैसा रिफंड नहीं होगा। फिर भी जिन जिन ब्रांडेड्स आप देखेंगे बड़ी जो थी उनके अगेंस्ट यदि किसी की कंप्लेन आई है तो हमने पैसे, कैंस ने तो पैसे रिफंड करवाए हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम, आपने बहुत अच्छी सी जानकारी दी उपभोक्ताओं के लिए कि उनके अधिकार क्या हैं, जन जागरूकता कैसे हो सकती है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।